अमेरिका के राष्टपती चुनाव में डेमोक्रेटिट पार्टी के उमीदवार जो बाइडन ने भारत्य मूल की सिनेटर कमला हैरिस को उपराष्टपती पत का उमीदवार चुना है। अमेरिका के कैलिफोर्निया की सिनेटर हैं। बाइडन के चुनाव परचार अभ्यान की ओर से कहा गया है जो बाइडन डेश को आगे बढ़ाने के लिए राष्ट को फिर से एक जुट करने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। बाइडन को उपराश्पती पत की एहमियत के बारे में अच्छी तरह से पता है और उन्हें विश्वास है कि देश को पटरी पर वापिस लाने में कमला हैरिस सर्वस्रेष्ट सांजीदार होंगी। इससे पहले बाइडन ने हैरिस के परिवार को कैलिफोर्निया से लाने के लिए एक विशेश विमान भी भेजा था। करीब देड़ साल पहले डेमोक्रेटिक पार्टी के उमीद्वारों की रेस में कमला हैरिस परमुख दावेदारों में से एक थी। पादर्शों पर खरा उतरे। उन्होंने आगे कहा अपनी पार्टी की ओर से उपराष्टपति पद की उमीद्वार बन कर मैं सम्मानित महसूस कर रही हूं। और वह सब कुछ करूंगी जो उन्हें हमारा कमांडरी चीफ बनाए। बतादें की पिछले साल कमरा हैरिस ने भारतिय विदेश मंतरी एस जैशंकर के उस फैसले के खिलाफ बात की थी। जिसमें उन्होंने अमेरिकी संसर सदस्यों से इसलिए मिलने से इनकार कर दिया था क्योंकि वे भारतिय मूल की सीनेटर प्रमिला जैपाल को बैटक से बाहर करवाना चाहते थी। जैपाल कश्मीर मीती को लेकर मोधी सरकार की सक्त अलोचक रही है। इस बीच अमेरिका के राष्टपती डोनल्ड ट्रम्प ने बाइडन के इस फैसले पर हरानी चताई है। करते हुए कहा कि यह अमेरिका में पूरे समूदाय के लिए गर्ब और उत्सव का खषण है। प्रख्यात भारतिया अमेर्की और इंडियास पूरा के संस्थापक एमार रंगा स्वामी ने कहा भारतिया अमेर्कियों के लिए यह है बहुत गोरव का पल है। भारतिया अमेर्की अब वास्तम में राष्ट्रिय ताने बाने में एक मुख्याधारा में हैं। प्रमुख भा लाइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले